Welcome friends, पिछले पार्ट में हमने समझा था कि किस तरीके से हम किसी भी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस चेक कर सकते हैं। इस पार्ट में हम समझेंगे एक अच्छी कंपनी जिसमें कौन-कौन सी क्वालिटीज़ होती है या कैसे हम चेक कर सकते हैं, और एक ख़राब कंपनी जिसके परफॉर्मेंस ख़राब रहे हैं उसका एनालिसिस करेंगे। तो इसके लिए हम स्क्रीनर डॉट इन के पेज पे चलते हैं। ये हमने स्क्रीनर डॉट इन का पेज ओपन कर लिया है। अब एक अच्छी कंपनी का एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए टाटा एलेक्साई ले लेते हैं। ये हमने टाटा एलेक्साई का पेज ओपन कर लिया है। अब इसमें हम हमारे जो सेवन पैरामीटर्स है उसको चेक कर लेते हैं। उसमें सबसे पहला पैरामीटर है डेट टू इक्विटी रेशियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो debt to equity ratio point zero nine है। पॉइंट जीरो नाइन है मतलब बहुत अच्छी कंडीशन है, ये पॉइंट फाइव से कम होना चाहिए। अब दूसरा पैरामीटर है ग्रोथ रेट का। तो ग्रोथ रेट मतलब R O E and R O C, ये हमारा पच्चीस परसेंट से हायर होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका जो R O E and R O C है मोर देन फोर्टी परसेंट है, जो कि बहुत अच्छी कंडीशन है। तीसरा पैरामीटर होता है पीई रेशियो। पीई रेशियो हमको बताता है शेयर सस्ता है या महंगा है। तो अभी पीई रेशियो इसका अट्ठावन है। तो अभी करंट में देखें तो शेयर थोड़ा सा महंगा है, थोड़ा सा प्राइस में करेक्शन आता है तो हम इसमें इन्वेस्टमेंट का निर्णय ले सकते हैं। तो अच्छी कंपनी है इसलिए पीई थोड़ा सा हायर साइड में है, बट हमको वेट करना है धैर्यपूर्वक कि इसका जो पीई है आरओई एंड आरओसीई से लोअर है, तभी हम इसमें इन्वेस्टिंग स्टार्ट करेंगे। इसके बाद आता है मार्केट कैपिटलाइजेशन। तो market capitalisation more than five thousand crore होना चाहिए। तो इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ है। तो ये ऑलमोस्ट लार्ज कैप कंपनी में है और ये पैरामीटर भी हमारा मीट कर रहा है। इसके बाद आता है हमारा प्रमोटर होल्डिंग। तो प्रमोटर होल्डिंग फिफ्टी परसेंट से हायर होना चाहिए, तो वो एक अच्छी कंडीशन होती है। लेकिन कुछ केसेस में जिसमें R O E and R O C बहुत हाई है, उस कंडीशन में हम थोड़ा सा कंप्रोमाइज कर सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग के केस में, फिर भी वो फोर्टी परसेंट से डाउन किसी भी कंडीशन में नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इसका जो प्रमोटर होल्डिंग है वो फोर्टी फोर परसेंट के आसपास है। तो ये टाटा ग्रुप की कंपनी है और टाटा ग्रुप का फोर्टी फोर परसेंट स्टेक है, मतलब इसमें हम भरोसा कर सकते हैं। तो हमारा पांच पैरामीटर यहाँ से क्लियर है कि बहुत अच्छा है। इसके बाद आता है प्रॉफिट एंड लॉस शीट। तो प्रॉफिट एंड लॉस शीट में हम पिछले तीन साल का देखें तो साल दो हज़ार उन्नीस में इसका जो प्रॉफिट था या सेल्स था, सबसे पहले हमको सेल्स देखना है। सेल्स मतलब टॉप लाइन। तो टॉप लाइन जो था वो फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी करोड़ का था, वो अभी बढ़ के थ्री थाउजेंड करोड़ का हो गया है। मतलब सेल्स तीन साल में डबल हो गया है। अगर हम इसकी नेट प्रॉफिट की बात करें तो साल दो हज़ार उन्नीस में नेट प्रॉफिट टू नाइन्टी करोड़ का था, जो अभी सेवन फिफ्टी फाइव करोड़ हो गया है। मतलब जो इसका प्रॉफिटेबिलिटी है वही तीन गुना हो गया है। तो ये बहुत अच्छी कंडीशन है। तो प्रॉफिट एंड लॉस शीट को देखें तो टाटा एलेक्साई बहुत अच्छी कंपनी है। इसके बाद आते हैं बैलेंस शीट में। तो बैलेंस शीट में हमको सिर्फ तीन चीजों को देखना है। पहला है शेयर कैपिटल। तो अगर हम तीन साल पहले देखें तो इसका जो शेयर कैपिटल था वो 62 करोड़ का था और आज भी इसका शेयर कैपिटल 62 करोड़ ही है, मतलब ये एक अच्छी कंडीशन है। दूसरा है रिजर्व प्लस सरप्लस। तो तीन साल पहले अगर इसका देखें तो रिजर्व जो है वो 880 करोड़ का था, अभी ये बढ़ के 2000 करोड़ हो गया है। तो रिजर्व भी लगभग तीन गुना बढ़ा है, तो जो बहुत अच्छी कंडीशन है। इसके बाद आता है बोरोविंग। तो साल 2019 में बोरोविंग लगभग जीरो था और आज भी लगभग जीरो के आसपास ही है। अगर हम रिजर्व के रिस्पेक्ट में देखें तो 2000 करोड़ के रिस्पेक्ट में इसका जो बोरोविंग है वो 182 करोड़ का है। तो इसने कुछ कंपनीज को एक्वायर किया है, इसलिए थोड़ा सा बोरोविंग आया है, बट वो नेग्लिजिबल है इनके बैंक बैलेंस के रिस्पेक्ट में। तो ये पैरामीटर भी इसका बहुत बढ़िया मीट कर रहा है। तो इस तरीके से हमने एक अच्छी कंपनी को जज कर लिया है। अब इसके बाद एक खराब कंपनी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। उदाहरण के लिए B H E L, Bharat heavy electricals limited. अब इसमें हम हमारे सातों पैरामीटर्स को चेक कर लेते हैं। इसमें सबसे पहला पैरामीटर है डेट टू इक्विटी रेशियो। तो debt to equity ratio less than point five होना चाहिए, इसमें लेस देन 0.22 है, मतलब डेट के मामले में ये कंपनी बहुत अच्छी है। दूसरा है return on equity and return on capital employed. इस कंपनी का अगर R O E and R O C देखें या ग्रोथ को देखें तो ग्रोथ सिर्फ एक से दो परसेंट के आसपास है। जिस कंपनी का खुद का ग्रोथ दो परसेंट का है उसमें अगर आप निवेश करोगे तो आपको ज़्यादा ग्रोथ कहाँ से मिलेगा। तो ये पैरामीटर बिल्कुल ख़राब है, तो यहीं से हमको रिजेक्ट कर देना चाहिए। फिर भी हम इसका तीसरा पैरामीटर चेक कर लेते हैं। तो तीसरा पैरामीटर है जैसे पीई रेशियो। तो पीई रेशियो इसका 35 है, तो ग्रोथ रेट आपका दो से तीन परसेंट है और पीई रेशियो 35 है, मतलब आपको इस कंपनी को बिल्कुल नहीं देखना है। चौथा पैरामीटर है हमारा मार्केट कैपिटलाइजेशन। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन 5000 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, तो यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन 27000 करोड़ है, वो एक्सेप्टेबल है। और पांचवा पैरामीटर है प्रमोटर होल्डिंग। तो प्रमोटर होल्डिंग भी इसका 63% है, तो ये एक अच्छी कंडीशन है। इसके बाद हम देखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस शीट। तो प्रॉफिट एंड लॉस शीट में हमको पिछले तीन साल का डाटा देखना है। तो साल 2019 में देखें तो इसका जो सेल्स था 30,000 करोड़ का था और वो घट के अभी 23,000 करोड़ हो गया है, मतलब सेल्स साल दर साल घटने के क्रम में है। इसके बाद इसमें हम बॉटम लाइन या नेट प्रॉफिट देखते हैं। तो साल 2019 में इसका जो नेट प्रॉफिट था वो 1000 करोड़ का था, जो घटते घटते अभी 700 करोड़ के आसपास है। बीच में इसमें लॉसेस भी रहे हैं। तो ये एक खराब कंडीशन है कि इसका बॉटम लाइन या नेट प्रॉफिट भी घटने के क्रम में है। तो इस तरीके से प्रॉफिट एंड लॉस शीट भी बता रहा है कि इस कंपनी से हमको दूर रहना चाहिए। इसके बाद आता है बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट में अगर हम देखें तो साल 2019 में जो शेयर कैपिटल था वो 696 करोड़ का था और अभी भी इसका जो शेयर कैपिटल है 696 करोड़ है, जो कि एक अच्छी कंडीशन है। इसके बाद अगर हम इसका रिजर्व देखें तो साल 2019 में इसका रिजर्व 30,000 करोड़ था, जो घट के 25,000 करोड़ हो गया है, जो एक खराब कंडीशन को बताता है। और तीसरा है बारोविंग। साल 2019 में इनका जो बारोविंग था वो 2500 करोड़ के आसपास था, जो अभी बढ़ के 5700 करोड़ हो गया है, जो एक खराब कंडीशन है। तो इस तरीके से अगर हम सातों पैरामीटर चेक करें तो ऑलमोस्ट सारे पैरामीटर्स खराब है, एक दो पैरामीटर को छोड़ के। तो इस तरीके की कंपनी में आपको कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना है लोअर प्राइस देख के। ज़्यादातर लोग फंसते यही हैं कि इसका प्राइस सस्ता देख के खरीद लेते हैं, लेकिन उस कंपनी में कुछ दम ही नहीं होता है और वो जब फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं उसके बाद बोलते हैं कि मार्केट खराब है या मार्केट में रिटर्न नहीं बनता है। तो खराब कंपनी में आप निवेश करोगे तो रिटर्न कभी नहीं बनने वाला है। तो इस तरीके से आप खराब कंपनी को भी चेक कर सकते हो। होप आपको क्लैरिटी आ गया होगा कि कैसे अच्छे और खराब कंपनी में हम फर्क को जज कर सकते हैं और उसके बेसिस पे हम अपना इन्वेस्टमेंट का निर्णय ले सकते हैं। See you in the next part. Thank you.